वोदर अलबर्टा दे प्रीमियर अजसन कैनी ने कीस्टोर नेकसल पाइपलाइन प्रोजेक्ट नू रद करन दे लिए अपनी प्रतिकरिया जाहर कीती है उना के है कि अमरीका दे नमे बने राश्टपती जो बाइडन ने इस समझाते नू रद कर देता है उनने पहले दिन और दे दफ्टर दे कार्जकारी उदेशा दे उत्ते हस्ताक्षर कीते ने उना कैनड़ा दे प्रदान मंतरी जस्टिन टूडो नो इस अमरीकी राश्टपती देनाल विचारवट अंदरा करंदी मंग समूद दे दे उत्ते कीती है नहें विचारी जसे लिवचारी इा अरशनी टॉर दोग रदे बनाव इस अफे पजार्व बिच्ट यू आप मेर ल्या थेश्ती डिवट्सिंश अट जार्न को ब्रूच़ जू ऱ नदे नव्यू लोग अट्ति यू देन अर्यूड अमरीं रदाव जट इस यू परुन अर्डिकना क्राम पोर्स का बाली है कर दो झीलmezल úper हैं ल propheticे को फे।ानीजिक अजिक इन जेका स्थिर ब Agrॉड क सेके हैं बढेंड सोल निलuis stomach I will भोर वेस्टेयाम की स्क्राम रुडार, ट। यूखेsta ERICे में भी t Bundeserve हैं धिल्यसितंक से ने बतिके प्रश्ड वो जार ट्रिजडी डिपल on both sides of the border. But as friends and allies of the United States, we are deeply disturbed that one of President Biden's first actions in office has been to rescind the presidential permit for the Keystone XL pipeline border crossing. This is a gut punch for the Canadian and Alberta economies. Sadly, it is an insult directed at the United States' most important ally and trading partner on day one of a new administration.